तो हमने इस example को implement किया जिसमें हमने यह देखा था कि अगर हम call 1, call 2, call 3 इस तरह से classes apply करते हैं तो क्या होता है हमने यह देखा पिसले lecture में कि हमारी screen अगर हम इसे 12 equal parts में divide कर दें तो हमारे पास जो class call 6 कुछ इस तरह से apply होती है कि अगर 12 equal parts में divide करने के बाद अगर हम उसे 6 part उठाएं equal 6 part तो उस part में जो पहला div यह फैल जाएगा second में अगर हमने call 12 बिखा तो फुल स्क्रीन हो जाएगा मतलब जो अपना container है उसका पूरा जो 100% area हो उसे फैल जाएगा तो इसके बाद अब हम देखने वाले हैं कि हम different screen size के हिसाप से कैसे उसे implement करेंगे तो मैंने इस example को save किया मैंने का save as d.html तो इसमें मैंने d.html create किया और मैं यह सब यह से remove कर देता हूं तो मैंने से remove किया का आपने देखा row text white यह same है मैंने यहाँ पार एक h1 tag बनाया तो मैं यहाँ पर एक small tag बना लेता हूं small और यहाँ पर यह मैंने किया small तो मैंने इसमें कुछ dummy text लिखा ctrl shift B इसके बाद मैंने row है तो मैं इसमें class apply करूगा मैंने का class column और साथी मैंने का bg danger और मैंने एक और small tag बनाया और इसमें मैंने text और इसके बाद मैंने class apply किया column और साथी bg info और वैसे ही और बनाया small इसके बाद यह किया मैंने class apply किया मैं different world cloud के use करूँगा तक ही देखने में और समयले में असानी ही मैंने का column है और साथी bg success का मैंने use किया इसके बाद मैंने chorus one tag बनाया और इसमें class apply की column और background cloud मैंने का bg warning मैंने save किया और मैं इस example को run करता हूँ कि देखा मैंने चार कॉलम बनाया और एक रो कुछ इस तरह से यहां पर दिखाई दे रहा तो मैं चाहता हूँ कि equal parts नहीं होना चाहिए तो हमने बचले lecture में देखा मैं यहां पर one two three use कर सकता हूँ मैं का column two जो second वाला है वो होना चाहिए column four और अगर इनका total 12 हुआ तो ही यह single row में दिखाई देंगे लेकिन अगर 12 से जादा हुआ तो यह row change कर लेंगे तो मैंने का 12 इसके बाद मैंने इसमें का six तो में देख कितना हुआ six plus four plus two 12 हो गया तो अब इसलिए यह last वाला में नीचे आ जाएगा next row मैंने इसे reload किया अब ने देखा हुआ two four six and plus five तो मैं ऐसे single row में रखना चाहूँआ तो मैंने का four यहां पर किया यहां पर बकड़ेता हूँ two और यहां पर किया four four plus two six plus four तो मैं इसको कर देखा हूँ two हुआ मैंने का reload तो यह आ गया तो हमने देखा अगर मैं call का use करता हूँ तो यह हर एक screen size में equal part में divide होता है आपने देखा अगर मैं इसे resize करता हूँ तो कोई फरक नहीं पड़ेगा मैं screen को और छोटा करता हूँ कोई फरक नहीं पड़ा लेकिन अब मैं क्या चाहता हूँ कि अगर मेरी screen large size में है तो यह जो red वाला जो div है उसका size होना चाहिए six और अगर small है तो मैं चाहता हूँ यह अब मैंने say reload किया तो आपने देखा column अगर large है मैंने का screen large है तो इसकी size 6 होनी चाहिए लेकिन small है तो क्या होगा आपने देखा अगर small है तो मैंने small के लिए यहां पर कुछ इस यहां पर define नहीं किया तो 12 part में divide हो जाएगी मैंने का 12 जो area है वो पूरा उसमें spread हो जाएगा तो आपने देखा अब मैं चाहता हूँ कि column यह अब small हो तो मैंने का call SM मैंने कि column small होगा तो यह single part मैं divide होगा तो मैंने का single part है उसमें पहलेगा मैंने का reload तो आपने देखा भी large है मैंने इसे small किया तो आपने देखा कि यह जो website है उसे open किया website है mode step 4 तो आप इसमें देखेंगे mode step 4 में mega introduction यहाँ पर आपने देखा documentation और यहाँ पर layout में जाएंगे आप इसके बाद मैंने का grid है तो grid में आप यहाँ देखेंगे कि यहाँ पर mention किया हुआ है कि call ng call SM इनका क्या size यहाँ पर define है तो आपने स्क्रॉल किया तो यह यहाँ पर हमने देखा कि यहाँ पर यह size दिये हुए अगर मैं call SM का use करता हूं तो 480 pixels पर call nd use करता हूं तो 768 pixels call lg use करता हूं तो इसका मतलब 1024 pixels तो इस तरह से यह divide हुआ है तो मैं call SM call lg call md का भी use करके दिखाता हूं मैंने का call md sorry call md मैंने का 6 call md 6 और call lg 10 मैं इसे reload करें तो मैंने का call lg 10 होना चाहिए तो देखें के हम जैसे हमारी स्क्रीन लार्ज है तो यह 10 parts जो है इसमें फैला हुआ है और मैंने इसका call medium 6 और call SM 1 तो हमने का resize किया है तो मैंने इसको थोड़ा सा यह किया तो आपन देखा यह medium size है medium size है तो इसका जो यह है उस 6 है मैंने इसको small किया है तो यह small size ही तो आप में लेखा यह one है तो इस तरह से हम जो responsive website में अपना जो काम है designing का को कर सकते हैं अलग-अलग screen size में हम अलग-अलग div size यहां पर define कर सकते हैं इस वीडियो में इतना ही